नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Gola education point पर। तो साथियों, आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि यूपीएससी सीडीए के जो online form थे जो भरे जा रहे थे 20/12/2023 से भरे जा रहे थे और 9/1/2024 उसकी जो है वो लास्ट डेट है। तो जिन भी स्टूडेंट्सों ने form नहीं भरा हो, जो भरना चाहते हैं, वो form किस तरीके से कैसे भरेंगे, मैं यहाँ पर न्यू registration से लेकर फाइनल प्रिंट तक बताऊंगा कि आप लोग किस तरीके से कैसे भरेंगे। सारे के सारे स्टेप जो होंगे स्टेप बाय स्टेप मैं आपको समझाऊंगा और बताऊंगा। बाकी आप लोगों को अगर कहीं पर भी कोई दिक्कत आ रही है तो आप लोग मुझसे कमेंट्स में जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। जनरल ओबीसी वालों के लिए जो फीस है वो दो सौ रुपये है, एसटी एससी और महिलाओं के लिए कोई भी फीस नहीं है। तो आप लोग अगर पहली बार form भर रहे हैं तो आप लोगों को सबसे पहले अपना जो form होगा form भरने के लिए registration करना होगा। registration करने के लिए न्यू registration वाला जो ऑप्शन आप लोगों को दिखाई दे रहा है उस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। आप लोगों को साइट का अगर ये लिंक नहीं मिलता है तो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में इस साइट का जो लिंक होगा वो आप लोगों को मिल जाएगा। तो ये मैं घेरे में करके दिखा दे रहा हूँ जिससे आप लोग सही तरीके से इस चीज़ को समझ सकें। ये जो न्यू registration वाला ऑप्शन है इस वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। जैसे ही आप लोग इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे आपके सामने जो इंटरफेस होगा वो इस तरह का आएगा। अब आप लोगों को हाई अपना जो नाम होगा वो हाई स्कूल की मार्कशीट के अनुसार भरना होगा। वेरीफाई नेम में आप लोगों को अपना वही नाम भरना होगा। भरने के बाद have you ever change name, अगर आप कभी भी नाम बदलना चाहते हैं तो यह वाला जो ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहा है इस वाले ऑप्शन पर आपको यस करना होगा, नहीं तो नो कर सकते हैं अगर आप नहीं बदलना चाहते हैं। उसका बाद आप लोग जो जेंडर होगा वो जेंडर यहाँ से चूज कर लेंगे, मेल है फीमेल है। वेरीफाई जेंडर में आप लोगों को वही जेंडर जो होगा जो आपने चूज किया था जेंडर में वही चूज करना होगा। चूज करने के बाद डेट ऑफ बर्थ आप लोगों को अपनी चूज करनी होगी। डेट ऑफ बर्थ चूज करने का नीचे आप आएंगे confirm date of birth, verify date of birth वाला जो कॉलम दिखाई दे रहा है उस वाले ऑप्शन में आप लोगों को अपनी डेट ऑफ बर्थ होगी वो यहाँ इस कैलेंडर से चूज करनी होगी। चूज करने वाले आपको अपने पिताजी का नाम डालना होगा। वेरीफाई फादर्स नेम में भी आप लोगों को अपने पिताजी का जो नाम होगा वो डालना होगा। डालने के बाद मदर्स नेम में आप लोगों को अपनी माता जी का जो नाम होगा वो डालना होगा। डालने के बाद वेरीफाई मदर्स नेम में आप लोगों को अपनी माता जी का नाम फिर से डालना होगा। मिनॉरिटी, अगर आप मिनॉरिटी से आते हैं तो यहाँ पर ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यस कर देंगे, नहीं आते नो कर देंगे। यहाँ मोबाइल नंबर डालना होगा, यहाँ अल्टरनेट कोई मोबाइल नंबर होगा डाल देंगे। ईमेल आईडी डालनी होगी, कंफर्म कोई ईमेल आईडी होगी अल्टरनेट वो डाल देंगे। हाई स्कूल का रोल नंबर यहाँ पर डाल देंगे। और आप लोगों को सिक्योरिटी क्वेश्चन ये दिखाई दे रहे हैं, इसमें से कोई भी एक सिक्योरिटी क्वेश्चन आप लोगों को चूज करना होगा, उसका यहाँ आंसर लिखना होगा। अब दूसरे वाले में भी आप लोगों को सिक्योरिटी क्वेश्चन चूज करना होगा, उसका आंसर लिखना होगा, कैप्चा फिलअप करना होगा और सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जब सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे आपके सामने जो इंटरफेस होगा इस तरीके का आएगा। Personal information for new registration, अगर आप लोगों की ये सारी डिटेल्स सही है तो I agree वाला जो ऑप्शन आप लोगों के सामने यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है इस वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक कर देंगे। जैसे ही इस वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे आपके सामने इंटरफेस इस तरीके का आएगा।
अब यहाँ पर आप लोगों का जो ओटीपी वेरिफिकेशन होगा वो आप लोगों को करना होगा। आपके मोबाइल पर जो ओटीपी होगी वो गई होगी और जीमेल पर जो अभी आपने जीमेल लगाई थी उस पर भी ओटीपी गई होगी, तो दोनों पर ओटीपी डाल देनी होगी। ओटीपी डालने के बाद यहाँ पर जब ओटीपी डाल देंगे, वेरीफाई ओटीपी वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक कर देंगे। जब वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करिए, देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, अगर ओटीपी नहीं जाती है तो रिसेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करके ओटीपी आप लोग दोबारा मंगा सकते हैं। वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक कर देंगे तो इस तरह का इंटरफेस आएगा, one time registration submitted successfully. अब आप लोगों का जो ओटीआर का रजिस्ट्रेशन है यूपीएससी का वो सही तरीके से हो चुका है। अभी सिर्फ और सिर्फ आप लोगों का रजिस्ट्रेशन हुआ है। अब आप लोगों को form भरने के लिए सबसे पहले मैं आपको बताने जाना चाहता हूँ, आप इस ओटीआर नंबर को नोट करके रख लें। आपके पास नीचे इसमें प्रिंट का ऑप्शन आएगा, वहाँ से आप लोग उसको प्रिंट भी कर सकते हैं। और आप लोग के मोबाइल नंबर जो आपने ये लगाया है, जो भी आप लोग form में मोबाइल नंबर लगा रहे हैं और जो जीमेल आईडी लगा रहे हैं, उस पर भी आप लोगों की जो डिटेल्स होगी वो आ जाएगी। अगर डिटेल्स बाई चांस नहीं आती तो आप इसको नोट करके रख सकते हैं। बाकी नीचे इसके प्रिंट का ऑप्शन आएगा, प्रिंट भी आप लोग कर सकते हैं। अब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोगों का जो ओटीआर का रजिस्ट्रेशन है यूपीएससी का वो हो चुका है। अब आप लोग को जो form है, जो यूपीएससी के थ्रू सीडीए का जो form निकला है, वो form आप लोग किस तरीके से कैसे भरेंगे। तो form भरने के लिए आप लोगों को फिर से लॉगिन वाले पेज पर आना होगा। जब इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा, अब आप लोग को लॉगिन करने के लिए आप चाहे ईमेल आईडी के माध्यम से लॉगिन कर सकते हैं, मोबाइल मोबाइल के नंबर से माध्यम से और, और लॉगिन कर सकते हैं ओटीआर के माध्यम से। अगर ओटीआर के माध्यम से करेंगे तो आपके मोबाइल पर या जीमेल पर जो ओटीआर नंबर आया होगा उसके साथ आप लोगों का जो पासवर्ड होगा वो आया होगा, आप उस माध्यम से लॉगिन कर लेंगे। आप जिस भी माध्यम से चाहें उस माध्यम से लॉगिन कर लेंगे। मैं यहाँ पर जो है आप लोगों को ओटीआर के माध्यम से लॉगिन करके दिखा रहा हूँ। तो आप लोगों ने अगर न्यू रजिस्ट्रेशन किया होगा, लॉगिन करेंगे, इस तरह का इंटरफेस आप लोगों के सामने आएगा। यहाँ पर आप लोगों को अपना जो नया पासवर्ड होगा वो आप लोगों को बनाना होगा। न्यू पासवर्ड बनाने के लिए आप लोगों के सामने ये इंस्ट्रक्शन जो दिए गए हैं, इस इंस्ट्रक्शन के तरीके से आप लोग अपना जो पासवर्ड है वो बना सकते हैं। बाकी अगर आप लोगों को पासवर्ड बनाने में कहीं पर कोई दिक्कत आ रही है, कोई समस्या आ रही है, तो आप लोग मुझसे कमेंट्स में जानकारी को प्राप्त कर लेना। ये इंस्ट्रक्शन आप देख सकते हैं, मैंने घेरे में करके आपको दिखा दिया। ये सारी डिटेल यहाँ से भर देंगे, इस तरह का इंटरफेस आएगा, सबमिट कर देंगे। सबमिट करेंगे तो आप लोग देखेंगे आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ से ये नेबर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अब आप लोगों को लेटेस्ट नोटिफिकेशन वाला जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है उस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इसको स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो आप लोग देखेंगे यहाँ पर आप लोगों को कुछ भी दिखाई नहीं देगा। अब लेटेस्ट नोटिफिकेशन वाला जो ऑप्शन है इस वाले ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आप लोगों के सामने आएगा। आप लोग देख सकते हैं इसमें दो वैकेंसी जो है यूपीएससी के थ्रू चल रही हैं, एक cds वाली, एक एनडीए वाली। तो आप लोग जिसमें भी form डालना चाहते हैं उसमें क्लिक कर सकते हैं। भाग वन के लिए यहाँ क्लिक करें। तो मैं यहाँ पर cds का जो form है वो भर के दिखाऊंगा। तो यहाँ पर भाग वन के लिए यहाँ क्लिक करें, इस वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। जैसे ही इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आप देखेंगे भाग सेकंड पंजीकरण नॉट एक्टिव दिखा रहा है। जैसे ही भाग वन कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद सेकंड भाग जो होगा वो कंप्लीट हो जाएगा। अगर आप ओटीआर में कोई अपडेट करना चाहते हैं तो ऊपर वाला जो ऑप्शन दिखाया है उस पर क्लिक कर सकते हैं।
और आप form भरना चाहते हैं तो भाग वन के लिए यहाँ क्लिक करें, इस वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक कर देंगे। जैसे ही इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे इस तरह का इंटरफेस आप लोगों के सामने आएगा। अब आप लोगों को स्क्रॉल करते हुए उसको नीचे की तरफ आप लोगों को आना होगा। जैसे ही नीचे की तरफ आप लोग आएंगे, यस हाँ वाला जो ऑप्शन आप लोगों को दिखाई दे रहा है, इस वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। जैसे ही इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे इस तरह का इंटरफेस आएगा। भाग वन पंजीकरण आप लोग देखेंगे आपके सामने जो डिटेल्स आपकी होगी। सबसे पहले मैं स्टेप बता देता हूँ। भाग वन पंजीकरण, भुगतान, फोटोग्राफ, हस्ताक्षर, केंद्र चयन व घोषणा सहमति, ये चार स्टेप आप लोगों को कंप्लीट करने होंगे। तो आप लोग देखेंगे OTR registration की जो डिटेल होगी वो यहाँ पर आप लोगों के सामने आएगी। स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे तो आप लोगों को वैवाहिक स्थिति सबसे पहले आप लोगों को अपनी जो होगी वो चूज करनी होगी। वैवाहिक स्थिति चूज करने के बाद कम्युनिटी, आप लोग किस कम्युनिटी से आते हैं, आपका समुदाय कौन सा है वो चूज कर लेंगे। शुल्क माफ किया गया है, आप लोग देख सकते हैं महिलाओं के लिए कोई भी शुल्क नहीं है। तो यहाँ पर महिलाओं का मैं भर के दिखा रहा हूँ, तो यहाँ पर कोई शुल्क नहीं है। यहाँ पर जो कैटेगरी होगी वो चूज कर लेंगे। कैटेगरी चूज करने के बाद आप लोग नीचे आएंगे, अपनी शैक्षिक योग्यता का चयन करें। तो आप लोगों की जो भी शैक्षिक योग्यता होगी, डू you अगर ओबीसी से हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या क्या आप क्रीमी लेयर से संबंध रखते हैं, तो आप सकते हैं तो यस कर देंगे। आप अपनी शैक्षिक योग्यता का चयन करें, तो जो भी आप लोगों की शैक्षिक योग्यता होगी यहाँ पर आप लोग चूज कर लेंगे। चूज करने के बाद आप लोगों को जो अपना आवासीय पता होगा वो भरना होगा। लाइन वन में अपने गांव, मोहल्ले, पोस्ट ऑफिस का नाम डाल देंगे। दूसरे में आप तहसील डाल देंगे, सॉरी पहले में आप लोग गांव, मोहल्ले या कस्बे का नाम डाल देंगे, दूसरे में पोस्ट ऑफिस डाल देंगे, तीसरे में तहसील डाल देंगे, चौथे में स्टेट चूज कर लेंगे, जिला चूज कर लेंगे, पिन कोड डाल देंगे और कंटिन्यू आगे बढ़े वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक कर देंगे। जैसे ही कंटिन्यू आगे बढ़े वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे इस तरह का इंटरफेस आएगा। फोटो पहचान पत्र, आप लोग आईडी प्रूफ में जो है क्या डॉक्यूमेंट्स लगा रहे हैं यहाँ पर वो आप चूज कर लेंगे। तो सिंपली सबसे सिंपल तरीका रहेगा आधार कार्ड का, वो आप यहाँ चूज कर लेंगे। चूज करने के बाद आप लोगों को अपने आईडी प्रूफ का provide consent for Aadhaar number, क्या आप आधार नंबर देना चाहते हैं तो आप इस पर सहमति दे देंगे, यस कर देंगे। आपको फोटो पहचान पत्र संख्या का आधार कार्ड नंबर डालना होगा और फोटो पहचान पत्र संख्या की पुष्टि करें, उसमें भी आप लोगों को अपना जो आधार कार्ड नंबर होगा वो डालना होगा। और आप लोगों को आधार कार्ड की जो कॉपी होगी पीडीएफ फॉर्मेट में आप लोगों को अपलोड करनी होगी। अपलोड करने के बाद file has been uploaded successfully इस तरह का इंटरफेस आएगा। आप लोग देखते हैं कि आपके पास डीसी डीजीसीए भारत द्वारा जारी वैध एवं वाणिज्यिक पायलट लाइसेंस है तो है तो यस कर देंगे, नहीं तो नो कर देंगे। अब जो भी आप लोगों ने क्वालिफिकेशन भरी थी उस क्वालिफिकेशन के अनुसार आपकी जो पात्रता होगी यहाँ पर इस तरीके से दिखाई दे जाएगी। ये जो मैंने मैंने क्वालिफिकेशन भरी है उसमें ओटीए के लिए ये सिर्फ पात्र हैं, तो आप लोग इस तरीके से अपना इंटरफेस यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद आप नीचे आएंगे, क्या आपके पास एनसीसी सी प्रमाण पत्र सीनियर डिवीजन सेना नौसेना वायुसेना अकादमी है, मिलने की संभावना है, तो इस पर अगर आप इसकी संभावना है जो भी है वो यहाँ सेलेक्ट कर देंगे, नहीं तो नॉन रहने देंगे। क्या सैन्य बल में कार्यरत हैं, अगर हैं तो यस कर देंगे, नहीं तो नो रहने देंगे। क्या आप सैनिक स्कूल से संबंध रखते हैं, अगर रखते हैं तो यस कर देंगे, नहीं तो नो रहने देंगे और कंटिन्यू आगे बढ़े वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे।
तो जैसे ही कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, इस तरह का इंटरफेस आप लोगों के सामने आएगा। अब आप लोग की सारी डिटेल देख लेंगे और उसको स्क्रॉल करते हुए नीचे की तरफ आप आ जाएंगे। अगर आप इसमें अभी कोई सुधार करना चाहते हैं तो ये मैं घेरे में दिखा रहा हूँ, इस पर क्लिक करके सुधार कर सकते हैं। और आपकी डिटेल अगर सारी सही है तो ये कैप्चा भर देंगे और I agree, मैं सहमत हूँ वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस आएगा, इसको ओके कर देंगे। जैसे ही ओके करेंगे इस तरह का इंटरफेस आएगा, आप लोग देखेंगे। अब आप लोगों का जो frist स्टेप है वो कंप्लीट हुआ है। अभी सेकंड स्टेप पूरा करने के लिए आप लोगों को नीचे स्क्रॉल करते हुए आना होगा। तो जैसे ही नीचे आप लोग आएंगे स्क्रॉल करते हुए, मैंने देखिए प्रिंट कर लिया है, प्रिंट आप लोग भी कर सकते हैं। frist स्टेप स्लिप है, print slip, upload photograph and signature image, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। पहला स्टेप कंप्लीट हो चुका था, सेकंड स्टेप है ये वाला। तो आप लोगों को यहाँ पर फोटो अपना अपलोड करना होगा, सिग्नेचर अपलोड करने होंगे। अगर फोटो सिग्नेचर अपलोड करने में आप लोगों को कहीं कोई दिक्कत आ रही है, कोई समस्या आ रही है, तो आप लोग यहाँ पर इसके जो इंस्ट्रक्शन वो इंस्ट्रक्शन देख सकते हैं, how to resize photograph and signature image. आप लोग यहाँ से सारे इंस्ट्रक्शन देखकर आप लोग अपने जो फोटो और जो सिग्नेचर है किस तरीके से कैसे आप लोगों को अपलोड करने हैं वो सारी का तरीका आप लोग यहाँ देख लें। मैंने अभी फोटो सिग्नेचर रिसाइज नहीं किए हैं तो रिसाइज नहीं करूंगा तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। कभी फोटो रिसाइज नहीं दिखाएगा, कभी हाइट दिखाएगा। यहाँ पर हम नीचे आएंगे तो देख सकते हैं फोटो का जो सैंपल है वो दिखाया गया है, एक्सेप्टेबल फोटो और नॉन एक्सेप्टेबल फोटो यहाँ पर सब दिखाए गए हैं। एक्सेप्टेबल सिग्नेचर यहाँ सारे दिखाए गए हैं। यहाँ पर इंस्ट्रक्शन ये दिखाए गए हैं कि आप लोगों का फोटो जो है वो किस तरीके का किस साइज में होना चाहिए, सिग्नेचर किस साइज में होइए। फोटो सिग्नेचर आप लोग अपलोड कर देंगे तो इस तरीके से आप लोगों के सामने फोटो सिग्नेचर जो होंगे वो दिखाई देंगे। फोटो सिग्नेचर दिखाई देने का, अगर फोटो सिग्नेचर सही है तो आप लोग कंटिन्यू आगे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अगर फोटो सिग्नेचर दोबारा अपलोड करना चाहते हैं तो फोटोग्राफ रीलोड करें, हस्ताक्षर रीलोड करें, उस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अगर आपका सही है तो कंटिन्यू आगे वाले वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब आप लोग देखेंगे सेकेंड जो स्टेप है उसमें लास्ट स्टेप बचा हुआ है, centre selection and agreeing to declaration, ये वाला लास्ट स्टेप फाइनली बचा हुआ है। इस वाले स्टेप पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। जैसे ही इस वाले स्टेप पर आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोगों को अपना जो एग्जामिनेशन सेंटर होगा वो चूज करना होगा। एग्जामिनेशन सेंटर चूज करना है, जो डिक्लेरेशन आप लोगों को दिखाई दे रही है उस पर क्लिक करना होगा। ये डिक्लेरेशन आप लोगों के सामने आएगी। यहाँ पर I have read declaration, मैंने घोषणा को पढ़ लिया है और सहमत हूँ, इस वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। अंतिम रूप में जमा करें। इस तरह का इंटरफेस आप लोगों के सामने आएगा। अब आप देख सकते हैं आपका जो form है वो सही तरीके से भरा जा चुका है। अब आप लोगों का यूपीएससी जो cds का form है वो सही तरीके से भरा जा चुका है। आपका सारा सारा ग्रीन आ रहा है। आप लोगों को form को प्रिंट करना है तो जो मैंने आप क्लिक करके दिखाया उस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो जैसे ही क्लिक करेंगे इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर व्यू प्रिंट एप्लीकेशन इस वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा।
तो क्लिक here वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक कर देंगे। क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे आपका जो form होगा वो आपका सामने फुल लगा कर दिखाई देगा। अब सारी डिटेल आप देख सकते हैं, भाग वन पार्ट वन दिखाई देगा, स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे, भाग सेकंड दिखाई देगा, डिक्लेरेशन दिखाई देगी। ये जो प्रिंट का लोगो बनकर आ रहा है इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ से आप लोग अपना जो form है वो प्रिंट कर लेंगे। तो मैंने आप लोगों को इसमें बता दिया कि UPSC के थ्रू जो CDS frist 2024 की जो वैकेंसी निकली है उसका form आप लोग किस तरीके से कैसे भरेंगे। इसकी जो लास्ट डेट है वो 9 जनवरी 2024 है। तो आप लोग जिन लोगों ने भी form नहीं भरा हो वो लोग form भर सकते हैं। और आप लोगों को अगर मेरे द्वारा बताई गई जानकारी पसंद आई हो तो आप लोग वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर भी जरूर करना। तो साथियों, आज की वीडियो में इतना ही।